ओलिएंडर यानी कि कनेर 5may में मैंने 5 मई को इस प्लांट की रिपोर्टिंग की थी और परचेज़ मैंने किया था इस प्लांट को। और भी काफ़ी सारे प्लांट्स यहाँ पर गैलार्डिया, कॉस्मस, सनफ्लावर और ये ओलिएंडर कनेर, चार प्लांट्स की रिपोर्टिंग मैंने एक एक करके आपके साथ शेयर की थी। आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। लेकिन अब मैं क्या करूँगी, रिपोर्टिंग तो मैं कर चुकी थी, लेकिन आज के इस वीडियो में फ्रेंड मैं अपडेट भी शेयर करने वाली हूँ आपके साथ और साथ ही साथ में cutting से ग्रो भी करने वाली हूँ। अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो इस प्लांट को सक्सेस कहाँ तक मिली यही हम आपके साथ शेयर करेंगे। देखिए ये रहा वो प्लांट, काफ़ी अच्छा था जब मैंने इसको रिपोर्ट किया था। दो महीने में इसकी देखिए क्या प्रोग्रेस हुई है कि इस पर शूट्स आ रहे हैं दो। हालांकि ये काफ़ी टॉल है, लॉन्ग है और ऊपर से ये थोड़ा सा bushy हो भी रहा है क्योंकि मैंने टिप पर थोड़ी सी प्रूनिंग की थी। लेकिन इसके बावजूद जब मैंने इसको परचेज़ किया था तो ये काफ़ी लंबा होने की वजह से उतना अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन नर्सरी पे ये सिर्फ एक ही प्लांट था खूबसूरत रंग में, तो मुझे ये लाना था। जब से मैंने इसको रिपोर्ट किया, आप अपडेट देख लीजिए कि कितनी अच्छी तरीके से ये ग्रो कर चुका है, यानी कि कामयाबी मुझे मिल चुकी पहली रिपोर्टिंग के बाद। लेकिन अब आगे का काम हम क्या करना चाहते हैं वो देखिए। आगे का काम मेरा ये था कि मुझे इसका लुक चेंज करना था, मतलब ज़्यादा शूट्स, ज़्यादा शाखाएं और ज़्यादा फ्लावर। तो अगर अभी हम इसको यहाँ से कट कर दें, रेनी सीज़न है, अगर थोड़ा सा हार्ड प्रून कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ये जल्दी से आ, कवर कर लेगा और नई नई शाखाएं देने लगेगा। तो इसकी लंबाई को कम करते हुए हमने छः सात इंच तक की थोड़ा वुडी टाइप ये जो इसकी cutting है इसको निकाला हुआ है। और थोड़े पत्ते नॉट वैसे काफ़ी खाली है इसमें, लेकिन फिर भी हम हल्का कर देते हैं और इसको हम यहाँ से ग्रो कर लेंगे। काफ़ी सारे नॉट हैं इसके अंदर। अब क्या करना है कि इस पॉट की मिट्टी मुझे थोड़ा सख्त लग रही है। हाँ, जब से मैंने इसको रिपोर्ट किया है तब से ये यहीं बालकनी पर है। मॉर्निंग की थोड़ी सी नौ दस बजे तक की धूप आती थी, वाटरिंग हम मिट्टी देख कर करते थे, खाद मैंने तब से कोई नहीं दी थी। तो मैंने ये एक कलम निकाली है और इसको मैंने यहाँ से हल्का सा शार्प नाइफ़ की हेल्प से कट किया है, इस तरह से पेंसिल की तरह बना दिया है। इससे क्या होता है कि स्पेस थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। और दूसरी एक cutting हमने इसमें से और ले ली है। अब क्योंकि इसमें लीफ तो थी ही नहीं तो रिमूव क्या करते, चलिए इस पर भी हम शार्प कट लगा लेते हैं।
इस तरीके से स्पेस ज़्यादा मिल जाता है तो रूट्स को बनने में आराम होता है। बना ली है मैंने, अब इस पर हम वैसे तो बिना किसी रूटिंग हार्मोन के ये काम करती है। बड़ा आसानी से ओलियंडर की, कनेर की cutting, कनेर कोई भी हो, सीड से भी ग्रो हो जाता है और cutting से भी ग्रो हो जाता है। लेकिन cutting से ग्रो करने के रिजल्ट्स ये आते हैं कि ये जल्दी bushy हो जाता है, जल्दी प्लांट बन जाता है, फ्लावरिंग भी जल्दी करता है। तो cutting से रेनी सीज़न अच्छा टाइम है और या फिर स्प्रिंग सीज़न में आप इसको रेडी कीजिए। तो इसकी तो सॉफ्ट ऊपर की टिप की भी cutting लग जाती है, लेकिन टिप की cutting ऐसा है ना कि काफ़ी हल्की होने की वजह से कभी-कभी फंगस की वजह से ख़राब हो जाती। तो जो वुडी टाइप की cutting होती है वो ईज़िली ग्रो हो जाती है, देर होती है, थोड़ा टाइम लेती है, लेकिन फिर भी सक्सेस रेट उसमें ज़्यादा है। तो मैंने जहाँ से कट किया वहाँ पर मैंने हल्दी लगाकर उसको पैक कर दिया है ताकि वहाँ से फंगस ना पहुँचे, और जहाँ से मैंने छीला है वहाँ से भी मैंने इसको कट कर दिया है। मिट्टी की गुड़ाई हम कर चुके हैं, सॉफ्ट हो चुकी है मिट्टी। दो से तीन नॉड आप दबा देंगे तो तीनों नॉड में रूटिंग होगी और हल्का सा तिरछा रखते हुए cutting को इस तरीके से फिर साइड साइड से थोड़ा सा मिट्टी लेंगे और थोड़ा मिट्टी चढ़ा देंगे तो दो नॉड और ढक जाएंगे। कनेर का प्लांट ना काफ़ी लो मेंटेनेंस होता है, लेकिन फ्लावरिंग प्लांट है तो मंथली इसको कंपोस्ट ऐड करते रहेंगे तो अच्छे से ये फ्लावरिंग करते रहेगा और प्रूनिंग करते रहिए तो bushy बना रहेगा। अच्छा सा एक कंटेनर दीजिए चौदह से सोलह इंच तक का, तो बड़ा ट्री की तरह भी शेप ले लेता है। इसको भी हम रखते हैं यहीं बालकनी पर। और आपको ये इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।